Welcome back on my channel commerce with me. आज मैं इस वीडियो में आपको कॉस्ट अकाउंटिंग की कॉस्ट अकाउंटिंग का चैप्टर है आपका valuation and issue of material. ये चैप्टर फोर है आपका कॉस्ट अकाउंटिंग की बुक का। ये आपका देखो ये कॉस्ट अकाउंटिंग की बुक है, ऐसी दिखती है आपकी कॉस्ट अकाउंटिंग की बुक, और शर्मा श्याम मंगल वाली बुक है ये। और इसका चैप्टर है आपका फोर्थ चैप्टर है, और फोर्थ चैप्टर का मैं क्वेश्चन करवाऊंगी आज आपको, करवाऊंगी मैं नाइन्थ क्वेश्चन, ये वाला loss of material in fifo, कि मटेरियल का लॉस हो जाता है fifo मेथड में, तब आप उसका ट्रीटमेंट कैसे करोगे। ये थोड़ा हार्ड है और आप एक बार समझ लोगे तो आप क्वेश्चन अच्छी तरह कर सकते हो। तो ये क्वेश्चन आपको स्क्रीन पे शो हो रहा है। If firm maintain its store ledger on the fifo method, if firm है वो क्या करता है कि मेंटेन करता है अपने मटेरियल को fifo मेथड से during the month of June, कौन से मंथ में, जून 2019 में, और following receipt and issue of material were made. आपको ये क्या गिवन है, रिसिप्ट और इश्यू गिवन है, और आपको क्या करना है, ट्रांजेक्शन रिकॉर्ड करना है स्टोर लेजर अकाउंट में। अब यहाँ देखो, समझो यहाँ, अब इसमें क्या बोला है, अगर कोई वेस्टेज हो जाता है, अगर कोई वेस्टेज हो जाता है उसे क्या माना जाएगा, फैक्ट्री ओवरहेड माना जाएगा। मतलब जो वेस्ट हो जाता है, अगर आपके गोदाम में कोई वेस्ट हो जाता है तो आप उसे क्या मानोगे, फैक्ट्री ओवरहेड मानोगे। और शॉर्टेज, शॉर्टेज मतलब कमी हो जाना, तो उसे क्या मानोगे, इन्फ्लेटेड प्राइस पे मानोगे। अब ये होता क्या है, फैक्ट्री ओवरहेड क्या होता है और shorted, shortage at inflated price ये क्या होता है, अभी मैं बताऊंगी और समझना। और ये आपको क्या दे रखा है, ट्रांजेक्शन गिवन है। तो अपन जल्दी से करते हैं और जहां शॉर्टेज और वेस्टेज आएगा वहां मैं इसका कॉन्सेप्ट आपको समझाऊंगी। तो सबसे पहले क्या है, ओपनिंग बैलेंस है वन सिक्स नाइनटीन को, तो मैं यहाँ हटा देती हूँ इसे और लिख देती हूँ वन सिक्स नाइनटीन को क्या है, ओपनिंग बैलेंस है कितना, two hundred K G at the rate of two, two hundred, two thousand K G at the rate of twenty. तो इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा आपका फोर थाउजेंड रुपीज। इशू में कुछ गिवन नहीं है, बैलेंस में क्या आएगा, बैलेंस में आपका two hundred at the rate of twenty four thousand आ जाएगा। अब क्या है, वन के बाद क्या आता है आपका थ्री आता है। थ्री को क्या है, फिर से रिसिप्ट है टू फिफ्टी के जी का है, रेट क्या है इसकी ट्वेल्व है, तो अपन यहाँ लिख, लिख देंगे डेट थ्री सिक्स नाइनटीन, रिसिप्ट हो गई टू फिफ्टी और रेट हो गई ट्वेल्व। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आएगा, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा थ्री थाउजेंड रुपीज और इशू में कुछ नहीं आएगा। अब अपन किससे कर रहे हैं, fifo मेथड से कर रहे हैं। तो fifo मेथड में क्या होता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, पहले जो मटेरियल आया उसे अपन पहले इशू करेंगे। तो इसमें अपन क्या करते हैं, बैलेंस में जो अमाउंट पहले है पहले जो अमाउंट लिखा हुआ है वो पहले वापस लिखेंगे ट्वेंटी की रेट से फोर थाउज़ेंड रुपीज। अब देखो टू हंड्रेड पहले से था और टू फिफ्टी और आ गया, तो अपन लिख देंगे टू फिफ्टी, रेट क्या आ जाएगी ट्वेल्व आ जाएगी। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा थ्री थाउजेंड रुपीज। अब थ्री के बाद क्या आता है आपका, थ्री के बाद आया आपका फोर। फोर को क्या है, इशू है, इशू मतलब आ, निर्गमन किया टू फिफ्टी के जी, टू फिफ्टी क्वांटिटी क्या कर दिया, इशू कर दिया, तो फाइव आ जाएगी डेट, फाइव यहाँ आ जाएगी सिक्स नाइनटीन, और इशू में लिखेंगे, इशू के कॉलम में कितना है टू फिफ्टी, तो टू फिफ्टी है, टू फिफ्टी है, तो टू फिफ्टी क्या है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब पहले जो मटेरियल आया उसको पहले इशू करेंगे। इसमें इन दोनों में से पहले मटेरियल कौन आया था, टू हंड्रेड वाला मटेरियल आया था, तो अपन यहाँ टू हंड्रेड लिखेंगे। अब अपन को इशू कितना करना है, टू फिफ्टी करना है, और अपन ने इशू क्या कितना किया, टू हंड्रेड ही किया। अभी भी अपन को पचास क्वांटिटी इशू करनी है, तो अपन फिफ्टी क्वांटिटी कौन से रेट पे कर देंगे, नेक्स्ट वाली रेट पे कर देंगे। यहाँ रेट ट्वेल्व वाली आ जाएगी और यहाँ रेट ट्वेंटी वाली आ जाएगी। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आ जाएगा फोर थाउजेंड रुपीज, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स हंड्रेड रुपीज। अब टू हंड्रेड में से टू हंड्रेड चला गया, टू फिफ्टी में से फिफ्टी क्वांटिटी अपन ने इश्यू कर दिया। अब यहाँ कितना बचा, टू हंड्रेड बचा, रेट क्या जाएगी ट्वेल्व, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड आ जाएगा। अब फोर फाइव के बाद क्या आता है आपका, फाइव के बाद आता है सेवन, तो सेवन लिखते हैं सेवन सिक्स नाइनटीन। अब सेवन सिक्स नाइनटीन क्या है, रिसिप्ट है, मतलब आ, माल आया, रिसीव किया अपन ने, कितना किया टू हंड्रेड के जी किया, तो टू हंड्रेड यहाँ लिख देंगे और रेट क्या आ जाएगी सिक्सटीन आ जाएगी। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी टू हंड्रेड आ जाएगा। इशू में कुछ नहीं आएगा। अब बैलेंस में पहले कितना था, टू हंड्रेड था क्वांटिटी, रेट कौन सी थी ट्वेल्व की। अब टू हंड्रेड के बाद और कितना आया, उसके बाद कितना आ गया टू हंड्रेड और आ गया, टू हंड्रेड और आ गया, और उसकी रेट क्या लगेगी सिक्सटीन लग जाएगी, क्योंकि ट्वेल्व का तो पहले आ गया, अब सेवन को क्या आ गया और आ गया सिक्सटीन वाली रेट वाली, तो यहाँ लिख देंगे। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी फोर हंड्रेड और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी टू हंड्रेड, ये हो गया सेवन का। अब देखो सेवन के बाद क्या करना है आपको, सेवन कर दिया, सेवन के बाद फिफ्टीन, फिफ्टीन। अब यहाँ देखो क्या आया है वेस्टेज, सेवन फिफ्टीन लिखते हैं यहाँ, फिफ्टीन सिक्स नाइनटीन। अब यहाँ क्या बोला वेस्टेज है, मैं तो वेस्टेज हो गया, कितना वेस्टेज हो गया फाइव के जी हो गया। और यहाँ अपन ने क्वेश्चन पढ़ते वक्त अपन ने ध्यान दिया था कि वेस्टेज को अपन क्या मानेंगे, फैक्ट्री ओवरहेड मानेंगे। अब फैक्ट्री ओवरहेड क्या होता है और इन्फ्लेटेड प्राइस क्या होता है, आपको ये समझना जरूरी है। तो सबसे पहले मैं एक ये दिखा रही हूँ आपको कि अगर कोई भी वेस्टेज शॉर्टेज को अपन क्या माना जाए, एक बार तो फैक्ट्री ओवरहेड माना जाए और एक बार इन्फ्लेटेड प्राइस माना जाए। अब फैक्ट्री ओवरहेड क्या होता है और इन्फ्लेटेड प्राइस क्या होता है। फैक्ट्री ओवरहेड अगर मानते हो आप तो उसका ट्रीटमेंट कैसे होगा, जैसे अपन इशू करते हैं कि मटेरियल इशू करते हैं वैसे ही उसका ट्रीटमेंट किया जाएगा। तो अपन ने यहाँ वेस्टेज को क्या माना? वेस्टेज को क्या माना है? फैक्ट्री ओवरहेड। तो मतलब वेस्टेज को क्या माना? फैक्ट्री ओवरहेड। और इसका ट्रीटमेंट कैसे होगा? सेम एज इशू ट्रीटमेंट, जैसे अपन इशू करते हैं वैसे ही इसका ट्रीटमेंट होगा। अब इसका कर लेते हैं, तो रिसिप्ट में कुछ नहीं आएगा। वेस्टेज कितना है? फाइव के जी, तो फाइव लिख दें यहाँ। और रेट कौन सी आएगी? अब यहाँ रेट बताओ, रेट कौन सी आएगी? यहाँ रेट आएगी ट्वेल्व। और यहाँ रेट ट्वेल्व क्यों आई? क्योंकि अपन कौन सा मेथड कर रहे हैं? fifo मेथड, मतलब फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। तो पहले इसमें से वेस्टेज हुआ होगा तो रेट ट्वेल्व वाली आ जाएगी। इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्सटी आ जाएगा। और टू हंड्रेड में से फाइव अपन ने क्या कर दिया? इशू कर दिया या वेस्टेज हो गया। आप यहाँ ऊपर लिख सकते हो वेस्टेज, ठीक है, वेस्टेज लिख दिया। अब 200 में से 5 लेस कर देंगे तो 195 आ जाएगा और रेट क्या आ जाएगी? 12 आ जाएगी। और वैसे 200 नीचे का और 16। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो two three four zero, two thousand three hundred forty, और इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो थर्टी टू हंड्रेड आ जाएगा, ठीक है। अब देखो वेस्टेज हो गया आपका। अब ट्वेंटी, फिफ्टीन के बाद क्या आती है डेट? ट्वेंटी आती है, तो यहाँ ट्वेंटी लिखेंगे, ट्वेंटी सिक्स नाइनटीन। रिसिप्ट कितनी है आपकी? टू फिफ्टी, रेट क्या है? ट्वेंटी, टू फिफ्टी रेट आ गई ट्वेंटी। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा फाइव थाउजेंड रुपीज, ठीक है। इशू में कुछ नहीं आएगा। बैलेंस में पहले कितना था? वन नाइन्टी फाइव था, रेट ट्वेल्व की, टू हंड्रेड भी था, रेट क्या थी? सिक्सटीन। अब ट्वेंटी को क्या हुआ? ट्वेंटी को टू फिफ्टी और आ गया मटेरियल आपके गोदाम में, टू फिफ्टी का और परचेज कर लिया, टू फिफ्टी का और परचेज कर लिया रेट ट्वेंटी की रेट से। अब इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, इसको फाइव थाउजेंड आ जाएगा, इसका थर्टी टू हंड्रेड आ जाएगा, इसका टू थ्री फोर जीरो आ जाएगा। अब जल्दी से बता देती हूँ, ट्वेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव को क्या किया गया? ट्वेंटी फाइव को इशू किया गया, मतलब सेल किया गया, इशू किया गया ट्वेंटी फाइव को। डेट आ जाएगी twenty five six nineteen. Issue के कॉलम में लिखेंगे कितना? फोर ट्वेंटी फाइव इशू करना है, तो सबसे पहले इसमें से इशू किया जाएगा वन नाइन्टी फाइव। अब इसके बाद टू हंड्रेड इसमें से कर देंगे और इसमें से कितना हो जाएगा, कितना बचा? थर्टी बचा, तीस। तो रेट ट्वेंटी सिक्सटीन ट्वेल्व। अब इनको ऐड करोगे ना आप, इन तीनों को ऐड करोगे ना तो क्या आएगा? फोर ट्वेंटी फाइव आएगा। तो इनको मल्टीप्लाई करेंगे तो two three four zero, thirty two hundred और सिक्स हंड्रेड, ठीक है। अब इसमें से टू फिफ्टी में से थर्टी लेस कर देंगे तो क्या आ जाएगा? टू ट्वेंटी आ जाएगा। रेट क्या आ जाएगी? ट्वेंटी से मल्टीप्लाई करेंगे तो फोर फोर फोर्टी फोर हंड्रेड आ जाएगा। अब ट्वेंटी फाइव के बाद क्या किया जाता है? Six twenty six twenty six यहाँ लिख देते हैं ट्वेंटी सिक्स सिक्स नाइनटीन तो इसमें क्या किया? शॉर्टेज। अब देखो यहाँ शॉर्टेज के लिए क्या बोला था क्वेश्चन में, शॉर्टेज को क्या माना जाएगा? इन्फ्लेटेड प्राइस। इन्फ्लेटेड प्राइस पे शॉर्टेज का ट्रीटमेंट किया जाएगा। अब इन्फ्लेटेड प्राइस क्या होती है ये भी पता होना चाहिए। तो ये देखो मैंने फैक्ट्री ओवरहेड का बता दिया, और इन्फ्लेटेड प्राइस क्या होती है कि इन्फ्लेटेड प्राइस में क्या करते हैं, जितना भी वेस्टेज हुआ उसको क्या करेंगे, जितना भी बैलेंस क्वांटिटी है उसमें से लेस कर देंगे। ठीक है, जैसे आपके गोदाम में दस ट्वेंटी क्वांटिटी रखी हुई है, उसमें से आपका वेस्टेज हो गया कितना, टेन का हो गया, तो आप क्या करोगे, आप टेन क्वांटिटी बैलेंस में लिख दोगे पर उसका अमाउंट डिडक्ट नहीं करेंगे। अमाउंट इज नॉट डिडक्टेबल, मतलब deduct wastage unit, wastage unit को क्या कर दिया जाएगा, बैलेंस यूनिट में से डिडक्ट कर दिया जाएगा, लेस कर दिया जाएगा, but amount is not deductible, amount को लेस नहीं करेंगे। अब देखते हैं इसका ट्रीटमेंट, प्रैक्टिकली इसका ट्रीटमेंट देखते हैं। अब 26 है, 26 को क्या करना है, शॉर्टेज हुआ है कितना का, 20 केजी का, तो 20 केजी इशू में लिख देते हैं। ठीक है, अब 20 केजी हो गया पर अमाउंट इसका डिडक्ट नहीं होगा, लेस नहीं होगा, ओनली क्वांटिटी ही लेस की जाएगी। टू ट्वेंटी में से 20 लेस कर देंगे तो क्या आ जाएगा, 200 आ जाएगा। और अमाउंट, इसमें अमाउंट जीरो है, फोर फोर्टी फोर हंड्रेड में से जीरो लेस करेंगे तो फोर्टी फोर हंड्रेड ही रहेगा, और इसकी रेट क्या आ जाएगी, 20 ही आएगी। ठीक है, अब इसके बाद क्या करेंगे, लास्ट है आपका रिसिप्ट। ये रिसिप्ट क्या हुआ आपका, रिसिप्ट हुआ 30 को, 30 को हुआ रिसिप्ट हुआ कितने का, 50 के जी, रेट 24, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो 1200 आ जाएगा। और 200 पहले से था 20 की रेट से, 50 और आ गया 24 की रेट से, तो इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो 4400, इसको इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो 1200 आ जाएगा। अब देखो, अब मैं आपको इसका आंसर बताती हूँ। आंसर बिल्कुल आपका मैच हो रहा है। ये देखो, ये बुक है, बुक में ये आपको यहाँ शो हो रहा होगा बैलेंस 250 केजी रेट 5600। अब देखो इन दोनों को ऐड करेंगे तो 250 हो जाएगा और इनको ऐड करेंगे तो 5600 हो जाएगा। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो आपको मैं क्वेश्चन नंबर 10 की बताऊंगी, और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।